इस वाइरल वीडियो की पूरी सच्चाई और पूरी अखीकत क्या है वो आज मुआ आपको समझाने वाले हैं क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है योग वाइरल कर रहे है शेयर भी कर रहे है अनलायक भी कर रहे है और कमेट में माशाला, सुभान लला इनना लिल्ला भी लिख तो आप वीडियो पर बड़े रहें लेकिन आज मैं वीडियो और शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट एक छोटी सी दर्खास आप लोग उसे करना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे वाटसप से जुनना चाहते हैं और फेस्बूप पर अपलोड नहीं कर सकते वो आपको मिलती रहे ठीके चलिए आगे बढ़ते हैं किसी ने बड़ी अच्छी बात कही है कि जुटी बातों को दुश्मन गरता रहे एहमा उसे पहलाता रहे बेवकूफ उसे सच समझने लगता रहे और नादा तो उस पर टटा रहता है और देखिए इनसान भी किता आजीव है अफ़बार की जुटी खबरों को खरीद के बढ़ता रहे और पर कुरान पाक की सची खबरों को मुफ्त में भी नहीं पढ़ता और सबसे अहन बात ये है कमाल की बात ये है कि अगर कोई खबर कोई वीडियो मक्का मदीना की हो तो एक मुसल्माद उसके बारे में एक बार भी नहीं सोचता एक बार भी अपनी अखल का इस्तेमान नहीं करता लॉटिक नहीं लगाता बस उसी को सच सबचने लगता है और अगर उस खबर पर या फिर उस वीडियो पर आरभी में कुछ लिखा हुआ हो तो फिर तो पूछो ही मत इमान और यकीन का लेवल आए हो जाता है यदि उस पर कुछ भी लिखा हो आरभी में उसको कुरान की आयत समझ कर उस पर यकीन कर लिया जाता है ये बहुत बड़ी घलक फेमी है इसी का फाइदा उठा कर जूटी खबरे पहलाने वाले इस चीज का बरपूर इस्तमाल करते हैं यूटिलाइस करते हैं आरबी चूंके पुरान की जबान है लेकिन उसके साथ हमको ये भी समयना चाहिए आरबी जबान एक आम लेडविज भी है एक बोर्चाल की जबान भी है जिस जबान में अरब बात करते हैं एक लतीफा मुझे याद आगे सेदा हमें सुना भी होगा एक बिचारा हिंदुस्तानी हादी मक्का में तंबाकू खारा था तबाकू खारा था तो एक अरबी ने उसे देखा और तो मिनट तक अरबी में उसको डाटा और तंबाकू के नुक्साना तो उसको अरबी में सुनाए उस अरबी के जाने के बाद तंबाकू खाने वाला अपने साती से करे लगा यार मुझे पहले बार मालुम पड़ा कि तबा कु खानी की भी दूआ होती है जो उस अरबी ने मुझे बताई यह नि उस अरबी ने अरबी में उसको डाथ पिलाई लेकिन यह उसको दूआ समझ रहा है तो यह थैं हमारी यह अरबी जबान से हमारी दूरी का नतीज़ा कि अबे कुरान की आयते और अरबी जबान में फरही नहीं मालू बेरहाल यह वीडियो सोशल मीडिया पर आजकल खुब वाइरल गो रही है और उसमें यह बताया जा रहा है कि यह औरत जब खाने गाबा के सामने पहुची मताफ में पहुची और जब काबे पे नज़र डाली तो उसे काबा ही नज़र नहीं आ रहा था इसलिए वो औरत शौक हो गई और चीखने चिलाने लगी कि मुझे काबा नज़र नहीं आ रहा है यह अici हैरत की बात है बड़े बड़े जुआरी बड़े बड़े शराबी बड़े बड़े सूत खोर बड़े बड़े रिश्वत खोर बड़े बड़े मरडर स, माफिया वहां पहुच जाते हैं और उनको काबा नज़र आ जाता है और यह औरत ने ऐसा क्या गुना कर दिया कि उससे काबा नज़र नहीं आ रहा है और हम लोग उस पर यकीन भी कर लेते हैं हलाके मैं आपको बता दू कि ये तीन मेहने पहले भी ये वीडियो और एक साल पहले भी यही वीडियो वारल हुआ था और आप फिर ये वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है वाइरल हो रहा है एक नई कहानी के साथ अब इस वीडियो के साथ जो कहानी सुनाई जा रही है वो कहानी ये है कि ये जो खातून है ये औरत है ये मुर्दे नेलाने का काब करती थी उसने एक मुर्दे एनि एक खातून की मर्बी थी नेलाते वगत उसके रिच्चारों के कहने पर यदि रिच्चारों ने उसारत को पैसे गालालच दिया और कहा कि ये एक तावीज है वो उसारत के मुँं में नेलाते वगत आप रखतू वो तावीज नेकर नेलाते वक्त वो मुर्दा खातून के ह bite उससे असर यह भूआ कि जो कहाली बता भी जारी है आला कि ऐसा होता नहें भी लेकि जो कहाली ext Black बता भी जारी है उसके बारे मता रहा हूँ कि वो तावीज रखनी की वज़ा से कुछ दिनों के बार उस मुर्दा खातून के बेटी का इंतका लगो गया फिर रिष्टदारों ने वही फारमूला अपनाया और पीटी के वहों में भी ताविज रखने के लिए कहा फिर इस आवरत ने लानश में आकर पिर ताविज रखो आया फिर उसके बेटी का भी इंतका लगो गया कुछ दिन के बार और फिर प्रापटी रिष्टदारों में तक्सीम हो गई तो ये गुना उस आवरत ने किया था जिसको कावा नजर नहीं आ रहा था और तो उसके रिष्टदार जिनों नहीं सब कराया उनको कावा नजर आ रहा होगा हड़ोती है जहालत की बी ये हमारा मिश्टाही तल्मीना है ये नबवी नुस्खा है आप सलोगला लगे ने फर्माया ये पेट की बीमारियों के लिए बहुत मुफीद है और ये सुन्नत भी है रिजा भी है शिफा भी है दवा भी है इसे बनाने का भी बहुत आसान तरीका है एक गिलास दूद में दो चम्मस तन्वीना डालकर इसे उबाले खीर की तरह बन जाएगा और फिर इसमें शहद ये शकर डालकर आप भी पिए बचों को भी बिलाए घर में अरे उमर के लिए ये मुफीद है स्क्रीन पर आ रहे नमबर पर आप कॉल करें आप दुनिया में कहीं भी हो ये आप तक पहुचा दिया जाएगा ठीके एक से ज्यादा लेंगे तो कुरियर फ्री है अगर आप डिस्ट्यूबिटर बनना चाहते हैं तब भी इसी नमबर पर आप कॉल करें मुझे उम्मीद है कि आप जरूर एक मरतबा क्यों नहीं होता आप खरीर देंगे ठीके इसे गुना की वज़ा से उस औरत को कावा नज़र नहीं आ रहा था इसलिए उसने कावे में चीखोगार मचा दी वगयरा वगयरा इतनी दिल्चस्प कहानी इतनी इंटरस्टिंग स्टोरी इस वीडियो के साथ जोड दी गए और हमारे प्यारे मुसल्मान आई बहर काम पर लग गए और वीडियो के कमेंट में जाकर अस्तग्फिरूल्ला इना लिल्ला माशाल्ला सुवान अल्ला लिखने लग गए और इस वीडियो को शेयर करने लग दे यानि कुछ भी कुछ भी कितनी नौनसेंज बात इल्लोटिकल बात बे मामुले से दिमार रने वाले को भी इस बात के अफ्कीन नहीं आना चाहिए अबु जहन को काबा नजर आ सकता है एने बड़े बड़े दुश्मराल इसलाव को काबा नजर आ सकता है तब से नेकार अब तक बड़े बड़े गुनेगार वहाँ पर पहुँचे ऐसे ऐसे पापी वहाँ पर पहुँचे कि जिनके पाप अगर सुने तो हमारे कालों से फून नी करने लग जाए उनके साउने से कावा नज़ गायब नहीं हुआ और इस औरत के एक गुना से जो के मनगड़त है उससे कावा नज़र नहीं आ रहा रहा हद होती है जहानत की और लाइदमी की और मुझे तो ऐसा लगता है कि यानि इस हमारी कौम की जहानत पर इन्ना लिल्ला और अस्तभ लिल्ला पढ़ना चाहिए कि ऐसे वाकियात पर भी अम यतीन करने लग जाते है हाला के हकीकत यह है कि ऐसी ही एक गहानी किसी और औरत के लिए एक साल पहले भी इस्तेमाद की गई थी मैं ये वीडियो चला तो नहीं सकता कॉपिराइट की वज़ा से लेकिन इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा इस वीडियो में आप साफ देख भी सकते हैं सुन भी सकते हैं कि ये वाकिया ये कार्णी एक साल पहले भी किसी और आउरत के लिए सुना ही गई थी इस वीडियो का सच सिर्फ इतना है कि ये आउरत पहले से बिमार चल रही थी दिमागी उसका इलाज चल रहा था उन लोगों को लगा के भी यहां आने के बाद में हो सकता है कि इस मुकद्स जगा की बर्गस से यहां दूआ कबूल होती है इसका इलाज हो जाएगा ये सियत मन हो जाएगी जब वो मताफ में आई तो उस औरत को दिमागी दोरा पड़ा और उसकी यहालत हो गई और ये जो वीडियो है एक पाकिस्तानी शखस ने एक वीडियो रिकॉर्ड उसकी कर ली नॉर्मल उसके सामने ये वापिया हुआ उसका भी बयान सामने आ गया वो कहता है कि मुझे खुद ताजब हुआ जब लोगों ने मुझे ही ये कहाली सुनाए मेरी ही वीडियो के कमेंट सेक्शन में आकर जबके वो मैंने रिकॉर्ड की मैंने मेरी हांकों से देखा मैं को चश्मती गवा हूँ एक बावली सा नॉर्मल सा दिमागी दोरा उसको पड़ा था जो मेरे सामने हुआ मैंने वो वीडियो सोशल मीडिया पे शेयर कर दिया तो लोगों ने ही मुझे कहानी सुनाने शूरू कर दी मैं उस वीडियो का भी निंग नीचे बिस्क्रिप्शन में दे दूगा आप वो दोनों वीडियो देख लीजिए दूद का दूरा पानी का पानी हो जाएगा तो मेरे भाईयो बिलकुल जो है अल्ला ने दिमाग दिया है और सबसे उचा उसको रखा है बागी सब नीचे दे लेकि दिमाग को यहां रखा है इसलिए किसी भी चीज़ को देखो तो दिमाग लगाओ एना इसलम कभी भी इस तरह के गरामात और इस तरह के जो जादूई मनजर जैसे गोट होता है इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करता ना हमारे ये इमान का इस्सा है ठीक है? बास समझ में आई तो देहां लगके एक अएंदा कोई ऐसे वीडियो आई तो बिना तैकीत के उस पर यकीन न करें मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो से आपको फाइदा जरूर हुआ होगा आप मारे वाट्सअप को जॉइन कर लीजिए डिस्क्रिप्शन लिक में मौझूद ठीक है? तब तब मेरे लिए पुरी उम्मत के लिए पुरी इंसानियत पुरी मानवता के लिए और अबारे बेरे मुलक बारत के लिए यहाँ की अमन शान्दी तरफ की उन्नती के लिए खुब दौाए करते रहें असलाम आलेकुम और रहमतुल्ही वबरकात और ये गिफ्ट सेट आपको सिर्फ 25 सो रुपे में हम देगे लेकिन इसके साथ एक ओफर भी है एक खुशखबरी भी ले कि ये गिफ्ट सेट लेने के बाद में आपको एक तन्वीना हमारी दरफ से फ्री दिया जाएगा इंशानला इस स्क्रीन पर आ रहे हैं नंबर पर आप कौन करके वटसप करके आप ये आउडर कर सकते हैं और हमारी विबसाइट www.wistahyaperfumes.com पर भी जाकर आप विजिट कर सकते हैं वहाँ से भी आप आउडर कर सकते हैं इंशानला आप ये आउडर करें आपके लिए नफ़े का सौदा होगा और सारे इत्र आपको एक साथ मिल जाएंगे इंशानलाए ठीक है झालए झालए